Welcome back to clean news MP. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप न्यूज को कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट में जरूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। मध्य प्रदेश में बेटियों की बल्ले बल्ले, Mama Shivraj खाते में डालेंगे बारह हजार पाँच सौ रूपए। मध्य प्रदेश की बेटियों के लिए खुशखबरी है। प्रदेश के मुख्यमंत्री और बेटियों के Mama Shivraj Singh चौहान दो नवंबर को उनके खातों में पैसे ट्रांसफर करने वाले हैं। ये पैसे लाडली लक्ष्मी योजना 2.0 के तहत खातों में डाले जाएंगे। इसका फायदा कॉलेज में प्रवेश लेने वाली लड़कियों को मिलेगा। इस कार्यक्रम के जरिए मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान हितग्राही बेटियों के खाते में बारह हजार पाँच सौ रूपए डालेंगे। Rewa से उड़ान भर सकेंगे बड़े हवाई जहाज, इंदौर का होगा अब ग्रीन एयरपोर्ट। मध्य प्रदेश के Rewa में भी अब बड़े हवाई जहाज उड़ान भर सकेंगे। केंद्र सरकार की Rewa में बड़े जहाज उतारने की योजना है। इसके साथ ही केंद्र सरकार दिवाली के तोहफे के तौर पर इंदौर एयरपोर्ट को ग्रीन एयरपोर्ट बना देगी। इसमें केंद्र सरकार ने राज्य से एयर स्ट्रिप के लिए 135 एकड़ भूमि की मांग की है। परिवहन मंत्री गोविंद सिंह राजपूत ने इसकी जानकारी दी है। वह राज्यों के नागरिक उड्डयन मंत्रियों के सम्मेलन में शामिल हुए थे। त्योहारों में रेलवे चलाएगा सैंतीस जोड़ी स्पेशल ट्रेन। भोपाल में कोरोना महामारी के दौरान ट्रेनें पूरी तरह से बंद हो गई थी। कोरोना के दो साल बीत जाने के बाद भी रेलवे की व्यवस्था सही ढंग से पटरी पर नहीं आ सकी है। यात्री ट्रेनों की कमी के चलते ट्रेनों में सफर करने वाले लोगों को काफी मशक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। ट्रेनों की कमी की वजह से वेटिंग की स्थिति बनी रहती है। हालांकि इन परेशानियों को देखते हुए रेलवे विभाग ने सैंतीस जोड़ी स्पेशल ट्रेन बढ़ाने की तैयारी की है। मध्य प्रदेश के चिकित्सा महाविद्यालयों में पूजे जाएंगे Ayurveda के जन्मदाता भगवान धन्वंतरी। प्रदेश में एमबीबीएस की पढ़ाई हिंदी में शुरू करने के बाद चिकित्सा शिक्षा विभाग अब एक और पहल करने जा रहा है। प्रदेश में एलोपैथी चिकित्सा महाविद्यालयों में Ayurveda के जन्मदाता भगवान धन्वंतरी की पूजा की जाएगी। यह आयोजन हर साल धनतेरस पर किया जाएगा। चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास सारंग ने मंगलवार को पत्रकारों से बातचीत में यह बात की है। उन्होंने कहा कि प्रदेश के सभी तेरह सरकारी मेडिकल कॉलेजों में इसी साल से भगवान धन्वंतरी की पूजन शुरू होगी। चिकित्सकों की नई पौध को भारतीय संस्कृति से परिचित कराने के लिए यह आयोजन शुरू किया जा रहा है। मध्य प्रदेश के Depalpur, पीथमपुर सहित कई शहरों में निवेश को मंजूरी। मध्य प्रदेश में आर्थिक गतिविधियों को बढ़ावा देकर रोजगार के अवसर सृजित करने के लिए सरकार ने सवा तीन हजार करोड़ रुपए के निवेश प्रस्तावों को मंजूरी दी। इसमें खाद्य प्रसंस्करण, दवा और कपड़ा उद्योग क्षेत्र की कंपनियां प्रदेश के अलग अलग हिस्सों में इकाइयां स्थापित करेंगी। इससे सात हजार व्यक्तियों को सीधे तौर पर रोजगार मिलेगा। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में हुई निवेश संवर्धन मंत्रिपरिषद समिति की बैठक में महिमा फाइबर्स कंपनी के पाँच सौ छिहत्तर करोड़ रुपए के प्रस्ताव को अनुमति दी गई। कंपनी धार के धर्मपुरी और खरगोन के कसरावद में कपड़ा बनाने की इकाई लगाएगी।
सीएम ने कहा, सस्ती आवासीय और भोजन सुविधा मिलेगी तो पर्यटन बढ़ेगा। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान मंगलवार को दोपहर उज्जैन आए। कालिदास संस्कृत अकादमी में उन्होंने श्री महाकाल लोक लोकार्पण उप समिति के संयोजकों से चर्चा की। श्री महाकाल लोक की देखरेख की व्यवस्थाओं के संबंध में सुझाव लिए। संतों और संयोजकों का अभूतपूर्व सहयोग के लिए आभार माना। कहा कि श्री महाकाल लोक का संचालन पवित्रता और श्रद्धा भाव से किया जाएगा। सस्ती आवासीय और भोजन सुविधा मिलेगी तो यहाँ पर्यटन बढ़ेगा। श्री महाकाल लोक में इस साल दीपावली पर एक दिया अवश्य लगाएं ताकि महाकाल लोक दीपमालाओं से जगमगा जाए। हमेशा सकारात्मकता का भाव बनाए रखें। आयुष्मान योजना में कैंसर मरीजों को भर्ती होने से पहले जांच की सुविधा भी मिलेगी। सरकारी योजनाओं में हितग्राहियों को राशि हस्तांतरित करने में ई रूपी योजना लागू करने वाला मध्य प्रदेश देश का पहला राज्य बना है। आयुष्मान भारत योजना में हितग्राहियों के उपचार में खर्च होने वाली राशि अब संबंधित अस्पताल के पास ई रूपी के माध्यम से ही पहुंचेगी। यह राशि मरीज की सहमति से ही अस्पताल को मिलेगी। इसकी शुरुआत जांच और इलाज के बाद पंद्रह दिन तक लगने वाली दवाओं के खर्च से हो रही है। इस सुविधा के साथ कैंसर के उपचार में भर्ती होने के पहले होने वाली जांचों का खर्च भी अब आयुष्मान योजना से ही हो जाएगा। मध्य प्रदेश में बढ़े डेंगू के मरीज, डेढ़ माह में सात सौ उन्यासी मिले। मध्य प्रदेश में डेंगू के मरीज तेजी से बढ़ रहे हैं। डेढ़ माह में पांच सौ उन्यासी मरीज मिले हैं। यह उन मरीजों की संख्या है जिन्होंने एलाइजा टेस्ट कराया है। कई मरीज निजी अस्पतालों में रैपिड किट से जांच करा रहे हैं, जिनकी जानकारी स्वास्थ्य विभाग तक नहीं पहुंच रही है। इस साल सबसे ज्यादा एक सौ पैंसठ मरीज भोपाल में मिले हैं। ग्वालियर में एक सौ बावन, विदिशा में एक सौ छियालीस और जबलपुर के एक सौ छह मरीज सामने आए हैं। बाकी जिलों में मरीजों की संख्या सौ से कम है। सभी को मिलाकर रोगियों की संख्या एक हजार से ऊपर पहुंच गई है। उत्तर प्रदेश की तर्ज पर खनिज परिवहन के लिए ई जांच चौकियां बनाएगी मध्य प्रदेश सरकार। प्रदेश में अवैध खनिज परिवहन, उत्खनन और भंडारण को रोकने के लिए उत्तर प्रदेश की खनिज नीति अपनाई जाएगी। इस नीति के तहत अत्याधुनिक जांच चौकियां बनाने पर सरकार विचार कर रही है। राज्य सरकार ने उत्तर प्रदेश की खनिज नीति का दो बार अध्ययन भी करवाया है और इसकी एक रिपोर्ट बनाई गई है। रिपोर्ट मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के समक्ष रखी जाएगी। मुख्यमंत्री की स्वीकृति मिलते ही इस नई व्यवस्था को प्रदेश भर में लागू किया जाएगा। शिक्षकों के लिए अच्छी खबर, अंतिम वरिष्ठता सूची प्रकाशित। मध्य प्रदेश के शिक्षक सहित कर्मचारियों के लिए अच्छी खबर है। स्कूल शिक्षा विभाग मंत्रालय के अंतर्गत संयुक्त संचालक लोक शिक्षण संचालनालय द्वारा पांच जिलों के माध्यमिक शिक्षकों की अंतिम वरिष्ठता सूची प्रकाशित कर दी गई है, जिसके बाद आगे की कार्रवाई पूरी की जाएगी। इस संबंध में भोपाल डीओ द्वारा भोपाल, सीहोर, रायसेन, विदिशा और राजगढ़ जिले को निर्देश दिए गए। सभी जिला शिक्षा अधिकारियों के नाम पत्र जारी करते हुए लोक शिक्षण के अपर संचालक ने निर्देश दिया कि माध्यमिक शिक्षकों की अंतिम वरिष्ठता सूची प्रकाशित की गई है।
नरोत्तम मिश्रा ने पीएम मोदी को बताया नैया का खिवैया, 2023 में जीत का विश्वास जताया। क्या 2023 में मध्य प्रदेश की नैया प्रधानमंत्री पार कराएँगे? इस सवाल के जवाब में गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को कहा है कि वे वैश्विक नेता हैं और पूरे देश की नैया के खिवैया हैं। गृह मंत्री ने पूरे विश्वास से कहा कि मध्य प्रदेश में 2023 में एक बार फिर भारतीय जनता पार्टी का परचम लहराएगा। शिवराज सरकार की बड़ी तैयारी, नई नीति को मंजूरी, छोटे उद्योगों को राहत। शिवराज सरकार एक बार फिर से बड़ी तैयारी में है, जिसके तहत MP सरकार द्वारा छोटे उद्योगों को राहत देने के लिए नवीन व्यवस्था की गई है। साथ ही बड़े उद्योगों को राहत देने की तैयारी की जा रही है। एमएसएमई डिपार्टमेंट की नई नीति और औद्योगिक भूमि भवन आवंटन और प्रबंधन नियम 2021 में संशोधन को मंजूरी दी गई है। इस मंजूरी के साथ ही वैसी औद्योगिक इकाई जिनमें कम से कम पांच साल तक उत्पादन किया गया हो और दो साल से वह इकाइयां बंद पड़ी हो, ऐसी औद्योगिक इकाई अपनी रिवाइवल की आधी जमीन बेच सकेगी। हालांकि इसके लिए शर्तें भी निर्धारित की गई है। नीट छात्रों के लिए खुशखबरी, एमसीसी ने एमबीबीएस की एक सीटें और ऐड की। मेडिकल काउंसलिंग कमेटी ने नीट यूजी काउंसलिंग राउंड एक सीट मैट्रिक्स में एमबीबीएस की और सीटें शामिल की हैं। एमसीसी ने अपनी आधिकारिक वेबसाइट mcc.nic.in पर नोटिस जारी कर इसकी सूचना दी है। नोटिस में मेडिकल कॉलेजों के नाम, उनका आईडी, उनके राज्य का नाम और ऐड की गई एमबीबीएस की नई सीटों की संख्या बताई गई है। मेडिकल कॉलेजों ने एमसीसी को नई सीटें ऐड करने को लेकर सूचना दी थी। इसकी सूचना NEET UG first round counselling शुरू होने से पहले नहीं दी गई थी। अथॉरिटी ने स्टूडेंट्स के व्यापक हित के लिए एमबीबीएस की इन एक सीटों को NEET UG round one counselling की all India quota seat matrix में शामिल करने का फैसला किया है। दो वर्षीय एमबीए एमसीए की फीस तय होना बाकी, प्रवेश जल्द होंगे शुरू। नौकरी पेशा उम्मीदवारों को दुरुस्त शिक्षा से एमबीए एमसीए करने का मौका मिल गया है। देवी अहिल्या विश्वविद्यालय के डायरेक्टोरेट ऑफ डिस्टेंस एजुकेशन से संचालित दो वर्षीय एमबीए और एमसीए पाठ्यक्रम में जल्द प्रवेश प्रक्रिया शुरू होगी, मगर इससे पहले विश्वविद्यालय इनकी पाठ्यक्रम की फीस तय करना है। इसके लिए विभाग की तरफ से प्रस्ताव मिल चुका है, अब कार्य परिषद से मंजूरी मिलना बाकी है। परिषद की बैठक आज बुधवार को बुलाई है, जिसमें फीस की राशि निर्धारित होगी। फिर पाठ्यक्रम में प्रवेश के लिए MP ऑनलाइन से आवेदन भरना है। इन पदों पर निकली है भर्ती, आज से शुरू होंगे आवेदन। MP लोक सेवा आयोग के उम्मीदवारों के लिए अच्छी खबर है। आयोग सिस्टम एनालिस्ट और प्रोग्रामर भर्ती के लिए आज से फिर से आवेदन शुरू करने जा रहा है। जारी नोटिफिकेशन के अनुसार भर्ती के लिए आवेदन आज 19 अक्टूबर दोपहर 12 बजे से शुरू होंगे और इसकी आखिरी तारीख 28 अक्टूबर 2022 है।
यूरिया, डीएपी सहित सभी सब्सिडी वाले खाद अब इस नाम से बिकेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किसानों को ध्यान में रखते हुए भारत स्कीम को लॉन्च किया। इस स्कीम के तहत यूरिया और डीएपी जैसे सब्सिडी वाले सभी खादों की बिक्री सरकार अब से भारत नाम के एक ब्रांड के तहत की जाएगी। बता दें, इस स्कीम के विषय में केंद्रीय मंत्री मनसुख मांडविया ने अगस्त में जानकारी दी थी। बता दें, पीएम मोदी ने प्रधानमंत्री जन उर्वरक परियोजना या एक देश एक उर्वरक को भी लॉन्च किया है। एक राष्ट्र एक उर्वरक का उल्लेख करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि यह योजना किसानों को सस्ती और गुणवत्तापूर्ण खाद मुहैया कराएगी। राशन दुकानों पर उपलब्ध होगा छोटू, इस तरह उठा सकेंगे लाभ। राशन कार्ड धारकों के लिए बड़ी अपडेट सामने आई है। यदि आप भी राशन कार्ड धारक है, राशन योजना का लाभ उठा रहे हैं तो आपको इसका पूरा लाभ मिल सकता है। दरअसल सरकार की तरफ से नवीन योजना शुरू करने की तैयारी की जा रही है। नवीन योजना के तहत राशन की दुकान पर रियायत दर में एलपीजी गैस सिलेंडर उपलब्ध कराया जाएगा। सरकार की तरफ से गरीब राशन कार्ड धारकों के लिए इस योजना को शुरू किया जा रहा है। प्रदेश की सरकारी दुकान पर जल्द ही पांच केजी एलपीजी गैस सिलेंडर छोटू का वितरण किया जाएगा। केंद्र ने किसानों को दिया बड़ा तोहफा, पाँच सौ रुपए बढ़ाया गया इन फसलों का एमएसपी। केंद्र ने रबी की छह फसलों जैसे गेहूं, चना, सरसों समेत अन्य के न्यूनतम समर्थन मूल्य को 2023-24 के लिए सौ रुपए से बढ़ाकर पाँच सौ रुपए प्रति क्विंटल कर दिया है। केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा मंगलवार को लिया गया यह निर्णय केंद्र द्वारा प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण के माध्यम से किसानों के खातों में किसान सम्मान निधि की बारहवीं किश्त जारी करने के एक दिन बाद आया है। मसूर के एमएसपी में पाँच सौ रुपए प्रति क्विंटल की बढ़ोतरी की गई है, जबकि रेपसीड और सरसों के समर्थन मूल्य में चार सौ रुपए प्रति क्विंटल की बढ़ोतरी की गई है। बेटियों को मिलेगी छात्रवृत्ति, सीबीएसई ने शुरू किए आवेदन। सीबीएसई ने सिंगल गर्ल चाइल्ड स्कॉलरशिप योजना के लिए आवेदन शुरू कर दिए। इस योजना के तहत मेधावी छात्रों को स्कॉलरशिप दी जाएगी। यह स्कॉलरशिप केवल उन्हीं छात्राओं को दी जाएगी जो अपने परिवार की सिंगल गर्ल चाइल्ड है। इच्छुक छात्राएं ऑनलाइन छात्रवृत्ति के लिए आवेदन कर सकती हैं। इस बात की जानकारी सीबीएसई ने नोटिफिकेशन जारी करके दी है। बता दें कि स्कॉलरशिप के लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख चौदह नवंबर दो हजार बाईस है। वहीं आवेदन प्रक्रिया इक्कीस अक्टूबर से होगी। वर्षा अच्छी हुई तो 8000 की जगह 2000 मेगावाट बन रही बिजली। इस बार अच्छी वर्षा होने से मध्य प्रदेश के बांध लबालब है। इसका लाभ बिजली कंपनी बिजली बनाकर लाभ ले रही है। प्रदेश में रबी सीजन के पहले बिजली की मांग सामान्य है। वर्तमान में करीब 2000 मेगावाट बिजली जल विद्युत से पैदा हो रही है, जबकि वर्तमान में मांग 8000 मेगावाट के आसपास बनी हुई है। अच्छी बात यह है कि कोयला की तुलना में यह बिजली बेहद कम लागत पर तैयार होती है। यदि रबी सीजन तक इसी तरह बिजली का उत्पादन जल विद्युत से हुआ तो आम लोगों को सस्ती बिजली मिलना संभव होगा।
मंडी शुल्क के खिलाफ कपास मंडियों में आंदोलन। प्रदेश में कपास खरीदी पर लागू मंडी टैक्स के खिलाफ विरोध शुरू हो गया है। निमाड़ की प्रमुख कपास मंडियों में व्यापारियों ने खरीद रोक दी है। जिनिंग मिलों ने भी 11 अक्टूबर से काम बंद कर दिया है। कारोबारी मंडी टैक्स कम करने की मांग कर रहे हैं। व्यापारियों की मांग का समर्थन करते हुए भाजपा नेता भी सामने आ रहे हैं। पूर्व महापौर और पूर्व सांसद कृष्ण मुरारी मोघे ने भी मुख्यमंत्री को पत्र लिखकर मंडी टैक्स कम करने और हड़ताल खत्म करवाने की मांग की। कोरोना की नई लहर की दस्तक, कोरोना का नया वेरिएंट पहुंचा भारत। देश में कोरोना वायरस के मामलों में लगातार कमी देखते हुए अधिकतर पाबंदियों को खत्म किया जा रहा था, लेकिन हाल ही में कोरोना के एक नए वेरिएंट ने सबकी चिंताएं फिर बढ़ा दी है। रिपोर्ट्स के मुताबिक कोरोना का यह नया वेरिएंट ओमिक्रॉन का सब वेरिएंट है। इसका नाम B A point five point one point seven है और यह वायरस काफी तेजी से फैलता है। जानकारी के मुताबिक भारत में B F point seven सब वेरिएंट के पहले मामले के बारे में गुजरात बायोटेक्नोलॉजी रिसर्च सेंटर ने पता लगाया है। नए वेरिएंट के बाद हेल्थ एक्सपर्ट ने सावधानी बरतने की सलाह दी है, क्योंकि चीन में कोविड 19 मामलों में आई तेजी का कारण कथित तौर पर बी एफ पॉइंट सेवन और B A point five point one point seven variant ही बताया जा रहा है। मौसम में बदलाव जारी, 10 जिलों में गरज चमक के साथ बारिश के आसार। मध्य प्रदेश में 20 अक्टूबर के बाद एक बार फिर मौसम में बदलाव दिखाई देगा। बंगाल की खाड़ी में 20 अक्टूबर को कम दबाव का क्षेत्र विकसित हो रहा है, जो 21 से आगे बढ़ेगा। यदि यह उत्तर की ओर बढ़ता है तो मौसम में बदलाव देखने को मिल सकता है। कहीं कहीं बारिश भी हो सकती है। MP मौसम विभाग ने 10 जिलों में गरज चमक के साथ बारिश की संभावना जताई है। प्रदेश में दिवाली के बाद ठंड की दस्तक होगी। पंद्रह साल के लिए सरकार ने एक हजार करोड़ रुपए का लिया ऋण। प्रदेश सरकार ने पंद्रह साल के लिए भारतीय रिजर्व बैंक के माध्यम से एक हजार करोड़ रुपए का ऋण लिया है। इसका उपयोग आर्थिक गतिविधियों को बढ़ावा देने और विकास परियोजनाओं को गति देने के लिए किया जाएगा। इस वर्ष अभी तक सरकार आठ हजार करोड़ रुपए ऋण ले चुकी है। प्रदेश सरकार राजकोषीय उत्तरदायित्व एवं बजट प्रबंधन अधिनियम के अंतर्गत राज्य के सकल घरेलू उत्पाद का चार प्रतिशत तक ऋण ले सकती है। मध्य प्रदेश को जीएसटी और वैट से मिले इक्कीस हजार करोड़ रुपए राजस्व संग्रहण बढ़ा। प्रदेश में आर्थिक गतिविधियों को बढ़ावा देने की सरकार की नीति के कारण राजस्व संग्रहण भी लगातार बढ़ रहा है। इस वर्ष सितंबर तक जीएसटी और वैट से प्रदेश को इक्कीस हजार करोड़ रुपए का राजस्व मिला है। प्रदेश ने जीएसटी रिटर्न जमा करने वाले देश के पांच अग्रणी राज्यों में स्थान बनाया है। यह बात वित्त एवं वाणिज्य कर मंत्री जगदीश देवड़ा ने मंगलवार को विभाग की समीक्षा बैठक में कही। ये तो थी आज की 25 फटाफट बड़ी खबरें। अगर आपको न्यूज पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। धन्यवाद।